मेरे परिवारजनों, मैं जब छत्तीसगढ़ का विकास करने की बात करता हूं तो Congress को पसंद नहीं आता है। Congress आप लोगों को इसी हालत में रखने के लिए, इसी मजबूरी में जीने के लिए छोड़ना चाहती है, ताकि आपके पैसे लूटने का लाइसेंस उनके पास बना रहे। मोदी आपको हर संकट से मुक्ति दिलाना चाहता है। आपका जीवन वहां जहां है वहां से और अच्छा बनाना चाहता है और आगे ले जाना चाहता है। और इसलिए Congress मोदी से नफरत करती है। और ये Congress की नफरत इतनी बढ़ चुकी है कि वो मोदी की जाति से भी नफरत करने लगी है। बीते अनेक महीनों से Congress मोदी के बहाने पूरे OBC समाज को गाली दे रही है। गाली तो गाली, डंके की चोट पर Congress OBC समाज के लिए जो गालियां दी है उसके लिए अदालत के कहने के बाद भी माफी मांगने से इनकार कर रही है। OBC समाज के प्रति कितनी नफरत है, इसका ये उदाहरण है। ये Congress ही है जिसने बाबा साहब आंबेडकर का अपमान किया। ये Congress ही है जिसने बाबा साहब की राजनीति खत्म करने के षड्यंत्र किए। वहीं दूसरी तरफ भाजपा है जिसने देश और दुनिया में बाबा साहब आंबेडकर के पंच तीर्थ का निर्माण किया है। ये Congress है जिसने आदिवासी नेतृत्व को कभी उभरने नहीं दिया। ये भाजपा है जिसने देश को पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति का गौरव दिया। और मेरा तो सौभाग्य है कि मैं काशी का सांसद हूं, वो काशी जहां से संत कबीर और संत रविदास का दर्शन देश दुनिया तक पहुंचा है। संत कबीर की जन्मस्थली हो या फिर संत रविदास की जन्मस्थली, दोनों की भव्यता और बढ़ाने का सौभाग्य भाजपा को ही मिला है। जबकि Congress के नेताओं ने यहां सतनामी समाज के साथ क्या किया है ये भी हमने देखा है। वोट बैंक के लालच में, तुष्टीकरण के लालच में Congress कुछ भी कर सकती है। Congress ने तो दलित, OBC और आदिवासी की आस्था तक का सम्मान नहीं किया।